अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं आपका टीचर बिलाल वेलकम करता हूँ आपको WordPress के क्लास नंबर 19 के अंदर। और आज के क्लास के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि हम किस तरह अपने पेजेस के अंदर इमेजेस ऐड कर सकते हैं। फिर इस तरह आज की क्लास के अंदर हमने एक चीज़ और भी साथ ही डिस्कस करनी है, वो हमारे पास आ जाती है Featured Image. पहले तो हम देखेंगे कि हम इमेज किस तरह ऐड कर सकते हैं, फिर उसी के साथ में हमने देखना है कि हम Featured Image कैसे ऐड कर सकते हैं और Featured Image होती क्या है। सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते, लॉग इन कर लेते हैं अपने WordPress के डैशबोर्ड के अंदर और यहाँ से इसका मैं एक न्यू टैब ओपन कर लेता हूँ ताकि मैं साथ में लाइव प्रीव्यू भी चेक कर सकूँ। तो अभी हम बात करने वाले हैं सबसे पहले कि हम अपने पेज या पोस्ट के अंदर किस तरह इमेज ऐड कर सकते हैं। चाहे पेज में ऐड करना चाहें, चाहे आप पोस्ट में ऐड करना चाहें, तो ये कैसे हम कर सकते हैं। लेट्स सपोज के यहाँ पे मैं जाता हूँ पोस्ट के अंदर और यहाँ पे मैं इमेज ऐड करना चाह रहा हूँ किसी भी एक पेज के ऊपर। लेट्स सपोज के यहाँ पे मेरा बस एक जैसे कि एक डमी पोस्ट के नाम से मैंने बनाया हुआ था। लेट्स सपोज के इसके अंदर मैं इमेज ऐड करना चाह रहा हूँ, जैसे कि इसमें टेक्स्ट था, तो लेट्स सपोज कि इसमें मैं इमेज जैसे कि हमने एक दफ़ा ऐड भी की थी शायद, ठीक है, ये हमारी इमेज एक ऐड भी हुई हुई थी। तो लेट्स सपोज इस सबको मैं यहाँ से करता हूँ क्लियर। अब मैं दोबारा से क्या करूँगा कि इसके अंदर दोबारा से आपके सामने एक इमेज ऐड करूँगा, उसमें आपको कुछ डिटेल्स वगैरह भी दिखाऊंगा। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले देखें, यहाँ पे हमारे पास एक, वैसे तो हम इसको एलिमेंटर के साथ एडिट कर सकते हैं, जो कि हमने प्रीवियस क्लास के अंदर देखा था कि how to edit any page और पोस्ट विद एलिमेंटर, यानी हम एलिमेंटर के थ्रू किस तरह पेज को एडिट कर सकते हैं। इसको भी मज़ीद डिटेल में हमने आगे पढ़ना है, बट अभी फिलहाल के लिए मैं कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करवाना चाह रहा हूँ। अभी हमारी जो क्लासेस हैं वो सारी समझे कि बिल्कुल बेसिक लेवल की हैं। तो अभी हम सबसे पहले तो देखेंगे हम किस तरह इमेज ऐड कर सकते हैं अपनी पोस्ट के अंदर, चाहे आप कोई पेज बिल्डर यूज़ करें और नहीं कर रहे तब भी आप इसमें काम कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारे पास एक बटन दिख रहा है कि ऐड मीडिया, यहाँ पे आप क्लिक करके क्या कर सकते हैं कि अपनी फ़ोटोज़ को अपलोड कर सकते हैं। अगर आप मीडिया लाइब्रेरी में जाएँ तो यहाँ पे आपके पास वो इमेजेस होंगी जो कि आपने पहले ऑलरेडी यूज़ करी हो, क्योंकि आपके वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल हैं। अगर आप नहीं अपलोड करना चाह रहे हैं, यहाँ पे देखिए हमारे पास एक बटन आ रहा है अपलोड फाइल्स, और यहाँ से क्या कर सकते हैं आप सिलेक्ट फाइल करके अपनी यानी सिस्टम में से एक कोई नई इमेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं। लेट्स सपोज कि यहाँ पे मैं कोई इमेज नहीं सिलेक्ट करता हूँ। सो लेट्स सपोज कि यहाँ से मैंने एक इमेज सिलेक्ट कर ली और इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन होने के बाद ये अपलोड होगी, ठीक है, और उसके बाद फिर हमें यहाँ पे इसको यानी अपने पोस्ट के अंदर हम या पेज के अंदर ऐड कर सकते हैं। इसको यहाँ से करते हैं इंसर्ट टू पोस्ट, देखिए नीचे आ रहा है। उसके अलावा यहाँ पे इसका साइज भी आ रहा है कि हम इसको साइज वगैरह भी सेट कर सकते हैं। अगर हम चाहते हैं कि फुल साइज में दिखाएं तो आप इसको फुल साइज में कर देंगे तो इसका जो एक्चुअल साइज होगा वो फुल साइज में दिखाएगा। अब ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की एक इमेज है फुल एच डी के अंदर, तो हम फुल साइज में करेंगे तो ये दिखाएगा। अगर आप लार्ज कर दें, मीडियम या थंबनेल करेंगे तो फिर वो छोटी सी दिखाएगा। तो लेट्स सपोज इसको मैं फुल साइज में करता हूँ और इसको कर देता हूँ इंसर्ट टू जो हमारी पोस्ट है उसके।
शायद वो प्रॉपरली लोड नहीं हुई अभी तक, तो इस वजह से मैं दोबारा से करता हूँ, या इसको मैं ऐसे करता हूँ कि इसका जो साइज़ है वो थोड़ा सा मैं यहाँ से डाउन कर लेता हूँ ताकि हमें ये नज़र आए। अभी वो अभी पेंडिंग अपलोडिंग में शायद पड़ी है, अभी वो प्रॉपरली अपलोड ही नहीं हुई। ऐसे करते हैं एक दफ़ा फिर से ट्राई करते हैं, देखें अभी यहाँ पे उसका थंबनेल हमें नज़र नहीं आ रहा है। ऐसे करते हैं हमने जो प्रीवियस यूज़ की हुई है, चलिए इन्हीं में से आपको ले लेता हूँ, आपको सिर्फ प्रैक्टिस के तौर पर चेकिंग करवानी है। तो ये अपलोड आप कैसे करेंगे मैंने आपको प्रोसीजर सारा समझा दिया है। अब उसके बाद देखो यहाँ पे मेरे पास लार्ज आ रहा है, फुल साइज का ये हो सकता है। तो चलिए इसको मैं लार्ज करके इंसर्ट टू पोस्ट करूँगा और यहाँ पे हमें इमेज दिखना शुरू हो जाएगी। देखिए यहाँ पे जल्दी लोड होगी क्योंकि ये थोड़े छोटे साइज की थी। उसके बाद देखो तो यहाँ पे हमें हमारे पास ऑप्शन आ रहा है कि हम इसको अलाइन कर सकते हैं। अगर मैं चाहूँ कि ये राइट साइड पे चली जाए तो यहाँ से हम अलाइन राइट कर सकते हैं। हम चाहते हैं कि अलाइन सेंटर नजर आए तो यहाँ पे इसको अलाइन सेंटर कर सकते हैं। अलाइन लेफ्ट करना चाहें तो वो हम कर सकते हैं, और इसको एडिट करना चाहें तो हम इसको एडिट भी कर सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे इसके अंदर कुछ ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जिससे कि अलाइन लेफ्ट राइट सेंटर वो भी हम कर सकते हैं। तो आप लेट्स वो सेंटर में चाहते हैं तो आप सेंटर यहाँ से कर सकते हैं, जो हमने पीछे भी काम अभी देख लिया है। उसके अलावा यहाँ पे आ जाता है हमारे पास साइज, तो अगर हम चाह रहे हैं कि कस्टम साइज देना अपनी मर्जी से तो वो भी आप कर सकते हैं। फुल साइज कर देंगे तो फुल एच डी भी नजर आना शुरू हो जाएगी। उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास सारा लिंक टू, यानी आप इसको इस इमेज को कोई लिंक लगाना चाह रहे हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। यानी आप चाह रहे हैं कि अटैचमेंट को पेज है उसके साथ ये लिंक हो, ये कस्टम लिंक करना चाह रहे हैं तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। Let's suppose कि मैं चाह रहा हूँ कि ये जैसे इस फोटो पे क्लिक करते जाएं ये होम पे चली जाए, ठीक है, यानी प्रॉपरली को मैंने let's suppose कि इसके अंदर एक लिंक डाल दिया है, ठीक है। तो इसका क्या बन गया, एक लिंक बन गया। उसके अलावा इसमें कोई कैप्शन लिखना चाहते हैं वो कर सकते हैं, अदरवाइज आप इमेज को रिप्लेस वाला भी कर सकते हैं, एडिट ओरिजिनल भी कर सकते हैं। और उसको मैं अपडेट करता हूँ और उसके बाद अपडेट इसी तरह यहाँ से भी कर देता हूँ। और अपडेट करने के बाद ज़रा हम इसको जाके चेक करते हैं कि क्या ये हमें नज़र आ रही है या नहीं नज़र आ रही। अभी यहाँ पे हमारे पास वो कोई ऐसा पेज नज़र नहीं आ रहा, तो हमें करना क्या पड़ेगा कि हमें वो डमी पेज वाला देखना पड़ेगा। तो ऐसे करते हैं कि यहाँ पे प्रीव्यू चेंजेस करके देख लेते हैं, हमें खुद ही न्यू टैब के अंदर ये दिखा देगा। इसमें देखें कि हमें इमेज नज़र आना शुरू हो चुकी है। और इस तरह यहाँ पे इसके ऊपर लिंक भी लगा, देखिए ऊपर हैंड साइन बना रहा है। हैंड साइन जहाँ भी बना इट्स मीन कि वो चीज़ लिंक हुई है किसी न किसी चीज़ के साथ, लेकिन नीचे नहीं है। अब ये भी एक लिंक था, ये भी एक लिंक है, जहाँ पे भी लिंक होगा वो देखिए हाईलाइट से हैंड साइन बनाएगा। अब देखिए मैं जैसे ही क्लिक करता जाऊंगा तो क्या होगा, ये रीडायरेक्ट होकर हमारे होम पेज पे आ गया। क्यों? क्योंकि मैंने इसको लिंक दिया था होम का। अगर मैं इस इमेज को मैं यहाँ से let's suppose को कोई लिंक दे दूं और डिफरेंट, तो क्या होगा, एडिट में जाके यहाँ से मैं इसका लिंक तब्दील भी कर सकता हूँ। Let's suppose इसको मैं कर दूँ यहाँ से गूगल डॉट कॉम, कि मैं इसको गूगल का लिंक दे दूँ यहाँ से, तो होगा क्या कि जैसे ही मैं उस पर क्लिक करता जाऊँगा तो होगा क्या कि गूगल डॉट कॉम ओपन हो जाएगा। तो इसका जो लिंक है मैं कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ और अपडेट करके इधर से भी इसको अपडेट कर देते हैं।
ठीक है, यहाँ से इसको अपडेट करें और नेक्स्ट स्टेप के अंदर आके रिफ्रेश करके ज़रा चेक कर लें कि क्या ये वाकई में इसी तरह काम करता है कि नहीं। अब देखिए मैं जैसे ही क्लिक करता जाऊँगा तो क्या होगा, गूगल डॉट कॉम इसने ओपन कर दिया। उसकी वजह क्या है कि हमने इसको एक प्रॉपरली लिंक लगा दिया, तो लिंक आपको समझ आ गई कि हम किस तरह किसी भी इमेज को लिंक कर सकते हैं। अब इसी तरह हम मजीद इसमें चीज़ें देख सकते हैं, जैसे कि हमारे पास कुछ यानी हम इसमें टैग्स वगैरह लगाना चाहते हैं, ये सारी बेसिक चीज़ें हैं, अलाइनमेंट वगैरह हमने देख ली है, और बाकी अगर आप इसमें कोई टेक्स्ट लिखना चाहते हैं तो वो सारा काम हम कर सकते हैं। तो ये थी आ, ये था कि हम किस तरह अपनी पोस्ट पेज के अंदर इमेज ऐड कर सकते हैं। अब हम देखने वाले हैं कि Featured Image हम किस तरह ऐड कर सकते हैं। Featured Image होता क्या है, सबसे पहले तो मैं आपको वो क्लियर करता चलूँ कि Featured Image बेसिकली किसी भी वेबसाइट का एक छोटा सा थंबनेल होता है। यानी आप मिसाल ले लें कि आप यूट्यूब पे जाते हैं तो आपको वीडियो प्ले होने से पहले क्या दिख रहा होता है, छोटे छोटे थंबनेल दिख रहे होते हैं जिसके ऊपर टेक्स्ट लिखा होता है, यानी वीडियो के रिलेटेड लिखा होता है कि वीडियो किस टॉपिक के बारे में है। ठीक है, जैसे एग्जांपल ले लें कि how to earn money, तो बाहर क्या होगा, थंबनेल के ऊपर लिखा होगा कि आप हज़ारों, आप क्या ऑनलाइन हज़ारों रुपये कमाना चाहते हैं, तो अक्सर ऐसा लिखा होता है ना, ठीक है। या कोई भी वीडियो हो सकती है, आप किसी भी जगह पे जाते हैं, किसी वेबसाइट पे जाते हैं, हम आपको एग्जांपल के तौर पर एक वेबसाइट भी दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए कि Featured Image क्या होती है, Featured Image में और नॉर्मल इमेज में क्या डिफरेंस है, ये भी हम सारा हम देखने वाले हैं जी। तो यहाँ पे हमारे पास एक वेबसाइट है मैंगो बास के नाम से डॉट कॉम, एग्जांपल देने के लिए मैंने ओपन की है, ठीक है, ना ही मेरा से कोई वेबसाइट से कोई ताल्लुक है, ऐसे मैंने सिर्फ एग्जांपल के तौर पर यहाँ पे एक ओपन की है वेबसाइट, जिसके अंदर देखें तो यहाँ पे आपको छोटे छोटे थंबनेल ये दिख रही होंगी, इमेजेस नजर आ रही हैं। अब ये एग्जैक्टली वो इमेजेस हैं जो कि आपकी एक Featured Image होती है, यानी बाकी जो डिटेल होगी वो तो लिखी होगी इसके अंदर जाके, बट सबसे पहले आपको क्या नजर आ रहा है, एक छोटी सी इमेज नजर आ रही है। ये जो फर्स्ट इमेज हो सकता है इस पोस्ट के अंदर आगे बीस इमेजेस मजीद आगे लगी हुई, यानी राइटिंग हो और उसके आगे फिर बहुत सी इमेजेस हो, बट ये जो इमेज होगी इसके टॉप पे लगी, जो फ्रंट पे आपको नजर आ रही है, इसको बोलते हैं Featured Image. जो आपको ये ऊपर नजर आ रही है सारी की सारी ये Featured Image है। बाकी डिटेल इनकी आगे हो सकता है उसके अंदर आगे फिर बीस बीस तस्वीर तीस तीस पिक्चर्स भी लगी हों, कोई इशू नहीं है। और जबकि फर्स्ट इमेज होगी उसको बोलते हैं यहाँ पे Featured Image, ठीक है। तो Featured Image ये होती है। अभी देखते हैं कि हम Featured Image किस तरह ऐड कर सकते हैं और कैसे ये काम आएगी हमें। तो हम चाहते हैं वापस एडिटर के अंदर इसको मैं ज़रा अपडेट करता हूँ और इसको रिफ्रेश करूंगा ताकि ये जो हम इमेज नज़र आ रही है यहाँ से ख़त्म हो जाए। अब ज़रा देखिएगा, let's suppose example करते हैं। यहाँ पे देखें, अगर आप स्क्रॉल करें, अब ये पोस्ट ही हमारा पोस्ट वाला पेज है डमी टेक्स्ट फॉर प्रैक्टिस, और देखिए यहाँ पे नीचे हमारे पास आ रहा है सेट Featured Image, एक बटन आ रहा है यहाँ पे। हम क्या करेंगे, यहाँ से कोई let's suppose की इमेज सेलेक्ट कर लेते हैं जो Featured Image हमें सबसे पहले नजर आएगी। तो Featured Image let's suppose कि हमारे पास, मैं चाह रहा हूँ कि मेरी Featured Image में नजर ये आए, इसका हम कर देते हैं यहाँ से सेट Featured Image, यानी कि सबसे पहले हमें Featured Image में ये दिखाएगा, यानी आगे जो टेक्स्ट होगा वो तो चले होगा इस पोस्ट के अंदर, और इससे पहले जब भी इनको विजिट करेगा तो उसको सामने तस्वीर ये नजर आती रहेगी, जब वो ओपन करेगा तो फिर आगे उसको मजीद डिटेल मिलेगी। तो देखिए यहाँ पे मैं वो दिखा भी रहे।
इसको हम रिमूव भी कर सकते हैं, रिमूव Featured Image, उसको एडिट भी कर सकते हैं, क्लिक करके अपडेट करना चाहें, इसका साइज छोटा बड़ा करना चाहें वो आप कर सकते हैं, सारा कुछ वो इजीली हो सकता है। तो यहाँ से इसको ज़रा मैं अपडेट करता हूँ और अब ज़रा हम जाके चेक करते हैं। अब हमारे यहाँ पे मसला ये है कि हमारे इस पेज के ऊपर वो, आ, पोस्टिंग वाला सारा सीन नज़र नहीं आ रहा कि हमारे ब्लॉग से ब्लॉग्स में ज़रा जाके चेक करते हैं तो यहाँ पे अभी तक हमारा कोई इस तरह ब्लॉग नहीं है और हमारी पोस्ट वगैरह तो वैसे भी नज़र नहीं आ रही। तो मैं ऐसे ही करता हूँ जाके, बल्कि इसकी जगह इस डमी टेक्स्ट वाली की जगह मैं किसी और पे जाके यानी Featured Image लगा दूँ ताकि आपको नज़र आ सके कि Featured Image बेसिकली होती क्या है। तो बैक आते हैं यहाँ पे, let's suppose कि मैं आ, मुझे इसी इसकी जो एक दफ़ा सेटिंग तब्दील करनी पड़ेगी ताकि हमारा जो पेज हो ना फर्स्ट में वो पोस्टिंग वाला दिखाएं। अभी हमारा जो होम पेज दिखा रहा है ना, तो मैं इसको जाके सेटिंग में जल्दी से जाके सेटिंग में जाके यहाँ से आ, रीडिंग में जाके यहाँ से क्या कर देता हूँ, चेंज कर जो हमने पहले भी किया था। तो यहाँ पे नहीं हमारे पास your latest post, तो सेव चेंजेस करते हैं। अब हमारी लेटेस्ट पोस्ट वही है डमी टेक्स्ट वाली I think, तो ये हमें नज़र आना शुरू हो जाएगी। ये देखें हमारी लेटेस्ट पोस्ट जी तो नहीं ना, वो अभी लेटेस्ट पोस्ट हमारी यही है। आ, ये इमेज काफ़ी बड़े साइज में है। Let's suppose के जाके इसको मैं एडिट कर लेता हूँ। बैक चलते हैं और बैक जाके इसको हम एडिट करते हैं। जी हमारे पास ये Featured Image है, हमें क्लिक करते हैं और इसका जो साइज़ है हम यहाँ से चेंज कर लेते हैं। देखें एडिट इमेज बटन आ रहा है यहाँ पे। हम क्या करते हैं, इसका जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा है तो मैं ऐसे करता हूँ इसको मैं कर देता हूँ ऑल इमेज साइज़, उसको मैं कर दूँ थंबनेल ताकि इसका जो साइज़ है वो छोटा हो जाए। और इसका जो विड्थ और हाइट है एस्पेक्ट रेशियो सेक्शन, मैं ऐसे करता हूँ इसको मैं थोड़ा सा कर लेता हूँ यहाँ से क्रॉप कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैंने क्रॉप टूल लेके ड्रैग की और इसमें से मैं सिर्फ थोड़ी सी इमेज ले लेता हूँ, ठीक है। और जब ये ओके हो जाए तो यहाँ पे इसको हम लीव करते हैं और उसके बाद हम इसको जी तो क्रॉप करने के बाद मैंने इसको दोबारा से क्रॉप पे क्लिक किया है और ये क्रॉप हो चुकी है। इसको सेव करते हैं यहीं पे और उसके बाद हम कर देंगे सेट this Featured Image. तो अभी इमेज थोड़ी सी छोटी होगी, ज़रा इसको अपडेट करते हैं और अब आके रिफ्रेश करेंगे तो हमें थोड़ी सी छोटी नज़र आएगी क्योंकि पहले काफ़ी बड़े साइज में नज़र आ रही थी ये। अब ये देखिए एक पोस्ट है जिसके अंदर नीचे लिखा आ रहा है डमी डाटा, कंटिन्यू रीडिंग, और अभी इसके अंदर कुछ I think text हमने नहीं पेस्ट किया हुआ था। ऐसे मैं करता हूँ कि यहाँ से मैं कुछ डाटा पेस्ट कर लेता हूँ, कुछ टेक्स्ट इसमें पेस्ट कर लेता हूँ जी। तो यहाँ पे मैं आके पेस्ट कुछ डाटा पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। और ज़रा आप इसको अपडेट करता हूँ और ऐसे ही करूँगा कि इसके अंदर भी मैं कुछ दो तीन इमेजेस ऐड कर दूँ ताकि आपको सही से समझ आए कि जो बाकी इमेजेस होंगी वो हमें नज़र नहीं आएंगी। जब हम पोस्ट को ओपन करेंगे तो फिर हमें वो इमेजेस नज़र आएंगी, बट फर्स्ट में हमें सिर्फ वही इमेज नज़र आएगी जो हमारी Featured Image होगी। तो let's suppose कि यहाँ से मैं ऐड इमेज करता हूँ और यहाँ से मैं let's suppose कि ये इमेज जो है ना ऐड कर लूँ, उसका जो साइज़ है मीडियम करके इंसर्ट टू पोस्ट कर देता हूँ। एक हमारे पास ये हो गई, एक इसके दरमियान में यहाँ पे मैं पोस्ट में ऐड कर देता हूँ फोटो। तो इसको मैं करता हूँ यहाँ से ऐड मीडिया, इसके अलावा इस इमेज को सिलेक्ट करते हैं यहाँ से और इसका जो साइज़ है मीडियम ही रख के इसको अपडेट कर देते हैं। अब है क्या, देखिए इसमें दो दो इमेजेस ऐड हुई हैं। अपडेट करते हैं और देखिएगा कि जैसे हम इसको रिफ्रेश करेंगे तो हमें सिर्फ अभी भी एक ही इमेज दिखाएगा, नीचे हमारा टेक्स्ट तो नजर आएगा ही आएगा। देखें हमें सबसे पहले एक फोटो दिखा रहा है जो कि हमारी Featured Image है। Featured Image अब आपको समझ आ जाना चाहिए कि हमारी जो फर्स्ट इमेज होती है, थंबनेल जिसको कह सकते हैं, फर्स्ट इमेज, वो हमारा Featured Image यहाँ पे कहलाता है। उसके बाद देखिए तो नीचे वही सारा हमारा टेक्स्ट लिखा आ रहा है और नीचे देखें तो एक बटन आ रहा है कि कंटिन्यू रीडिंग। अब मैं जैसे ही इस पर क्लिक करूंगा तो हमें रीडायरेक्ट करके ले जाएगा अपने पूरे पेज पे जहाँ पे हमारी बाकी पोस्ट पड़ी हुई है। सबसे पहले हमारी Featured Image दिखा रहा है, उसके बाद देखें तो यहाँ पे हमारे पास टेक्स्ट का हेडिंग आ गया और बाकी जो मैंने टेक्स्ट पेस्ट किया था सारा वो नजर आ रहा है। और इसी के साथ साथ देखें तो यहाँ पे हमारे पास वो सारी इमेजेस भी दिखा रहे हैं। और इमेजेस देखिए पीछे में क्यों नहीं नजर आ रही, क्योंकि ये हमारी पोस्ट के अंदर इमेजेस हैं। अभी हमें सिर्फ फर्स्ट इमेज ही दिखा रहा है क्योंकि हमारी ये Featured Image थी। अब इसमें आप चाहे सौ इमेजेस ऐड करें आपको नजर नहीं आएंगे जब तक आप पोस्ट को पूरा कंटिन्यू उसको पढ़ते नहीं, आगे जाके कंटिन्यू रीडिंग करेंगे या आ, जैसे उसमें लिखा आ रहा था कि कंटिन्यू रीडिंग, ठीक है, जब तक उसके ऊपर क्लिक नहीं करेंगे तब तक आपको ये बाकी की इमेजेस नजर नहीं आने वाली। तो मैंने पूरी कोशिश की कि मैं आपको समझा सकूं कि बेसिकली Featured Image क्या काम करता है और कैसे होता है। I hope आपको ये चीज़ कंसेप्ट इसका क्लियर हो गया होगा कि Featured Image कैसी होती है और कैसे काम करती है। अगर आपको आज वाली वीडियो के हवाले से कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं अब आपको मिलूंगा एक नई नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।